Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, आज मैं आपके लिए woolen cap लेके आई हूँ। ये देखिए, बहुत सुंदर है। आज मैं इसका स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी कि ये कैसे बनाई है। सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, इसको स्किप मत करना। स्किप करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा कि कैसे बनी है, क्योंकि इसमें स्टेप बाय स्टेप बनेगी ये। ये देखिए, अलग-अलग पार्ट्स बनेंगे, फिर उन्हें बाद में हम इकट्ठा करेंगे, इसलिए पूरी वीडियो देखना। सबसे पहले क्या करेंगे, हम ये ऊपर का पार्ट बनाएंगे। ये देखिए, ये ऊपर वाला पार्ट बनाएंगे, ये वाला। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे इसे, यहाँ से, ये देखिए, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तीन फंदे डालेंगे पहले। तीन फंदे डालते हुए ये आपने जिस साइज़ की बनानी है, ये माथे से, माथे से स्टार्ट करेंगे, ये सेंटर तक, ये सर के सेंटर तक बनाएंगे ये वाला पार्ट। तो पहले इसे बना लेते हैं, उसके बाद नेक्स्ट मैं आगे बताऊंगी कि आगे क्या करना है। तो पहले इस पार्ट को बना लेते हैं। इसके लिए मैंने तीन फंदे डाले हैं, यहाँ पे मैंने तीन फंदे डाले हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जाली डालते हुए हम बढ़ाते जाएंगे फंदे। तो कैसे बढ़ाएंगे, ये देखिए, पहला फंदा बनाएंगे, जाली डालते हुए सेंटर वाला फंदा बनाया, फिर से जाली डाली, देखिए तीन से पांच बन गए। ऐसे ही हमें उल्टी रो, ये देखिए उल्टी रो हमें उल्टी ही बनानी है। उल्टी रो में कुछ नहीं करना, उल्टी रो साफ उल्टी बनानी है। सीधी रो में हम फंदे बढ़ाते जाएंगे, वो जाली डालते हुए खुद बढ़ते जाएंगे, देखते जाओ। एक, पहले एक बनाया था, अब दो फंदे बनाएंगे, सेंटर में जाली, फिर जाली, फिर साइड पे दो फंदे। पहले एक था, अब दो है। ऐसे ही फंदे बढ़ते जाएंगे, माथे से लेके सेंटर तक, सर के सेंटर तक, वहाँ तक हमें फंदे बढ़ाते जाना है। ये देखिए, तीन से पाँच बने, पाँच से सात बने, सात से नौ बने, ऐसे ही हमें फंदे बढ़ाते जाना है। फिर से जाली डालेंगे, सेंटर में जाली डलती जाएगी, सीधे फंदे के साथ दोनों साइड से जाली डलती जाएगी। ये देखिए, ऐसे ये बढ़ते जाएंगे। उल्टी रो हमें उल्टी ही बनानी है।
फिर से सीधी रो। साइड में जो फंदे आते जाएँगे वो सीधे बनते जाएँगे, सेंटर वाले सीधे फंदे के साथ दोनों तरफ जाली बनाते हुए फंदे बढ़ाते जाएँगे। उल्टी रो साफ उल्टी बनाएँगे। सीधी रो में फंदे बढ़ाएँगे, सेंटर में बढ़ाएँगे, जाली डालते हुए सेंटर में फंदे बढ़ाएँगे। सेंटर वाले सीधे फंदे के साथ दोनों तरफ जाली डालेंगे। ये देखिए, ये ऐसे फंदे बढ़ते जाएँगे दोनों साइड। उल्टी रो हमें उल्टी ही बनानी है। फ्रेंड्स, आपने जिस साइज़ में भी बनानी है, ये मैंने तीन चार साल के बच्चे के लिए बनाई है। आपने जितने भी बच्चे के लिए बनानी है, बड़े के लिए बनानी है तो दस फंदे और बढ़ा लें, अगर छोटे के लिए बनानी है तो कम कर लें। उल्टी सिलाई उल्टी बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ऐसे बनाते जाएंगे। पहले अपने माथे से लेके सर के सेंटर तक, सेंटर तक आधे, आधे तक आप ये ऐसे ही बढ़ाते हुए फंदे पहले बढ़ा लेते हैं, फिर आगे बताऊंगी आगे क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स, अब हमने ट्वेंटी जाली, ये देखिए बीस जाली बना के कंप्लीट कर लिया है। अब क्या करेंगे, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक बीस जाली बना लिया है। अब इन फंदों को कैसे घटाएंगे, ये देखिए पीछे वाली साइड से देखिए कैसे घटाएंगे। जैसे एक रो में हम दो फंदे बढ़ रहे थे, ऐसे ही हम एक रो में दो फंदे घटाएंगे। तो कैसे घटाएंगे, पहले सीधा बनाते हुए सेंटर तक आएंगे। ये देखिए सेंटर वाले फंदे के दोनों साइड पे जो फंदे हैं उन्हें हम इधर से लिया पीछे से, इधर से लिया पीछे से, दो का एक किया, तीनों फंदे निकाले, सेंटर वाला ऐसे उठाया, इसके ऊपर से निकालना है। ये देखिए तीन का एक बन गया। बाकी हम सीधे बनाएंगे। उल्टी रो साफ उल्टी बना के कंप्लीट कर लेते हैं। पहले इसे उल्टा ही बनाना है। फंदे हमें सिर्फ सीधी रो में ही घटाने हैं, उल्टी रो साफ उल्टी बनानी है। ये देखिए अब सीधी रो में सेंटर वाले फंदे तक सीधे बना लेंगे।
ये देखिए, सेंटर वाला फंदा, उसके दोनों साइड से एक एक फंदा पीछे वाली साइड से ऐसे, पीछे वाली साइड से, दोनों साइड से, पीछे वाली साइड से ऐसे लेंगे, तीनों फंदे निकाल लेंगे, सेंटर वाला उठा लेंगे, इसके ऊपर से निकालेंगे, जिन फंदों का दो का एक बनाया उसके ऊपर से निकालेंगे, बाकी फंदे हमें सीधे ही बनाने हैं। ये देखिए, ऐसे फंदे घटाते जाएंगे। उल्टी रो, उल्टी रो हमें साफ उल्टी ही बनानी है। उल्टी रो को उल्टी बना लेते हैं पहले। फंदे हमें सीधी रो में ही घटाने हैं, उल्टी रो हमें ऐसे ही उल्टी बना के कंप्लीट करनी है। सीधी रो में फिर से सेंटर वाले तीन फंदे तक पहले सीधे बनाएंगे, फिर वैसे ही साइड के दोनों फंदों को पीछे की तरफ करते हुए दो का एक बनाएंगे, सेंटर वाला फंदा उसके ऊपर से निकालेंगे तो ये एक बन जाएगा। ऐसे ही करते हुए हमें ये देखिए यहाँ तक आना है। ये देखिए यहाँ तक, ये देखिए छः फंदे, जब यहाँ पे छः फंदे रह जाएंगे तब तक हमें ये फंदे घटाने हैं। पहले ये प-, पूरा कवर कर लेते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, पहले हमने यहाँ पे जाली डालते हुए फंदे बढ़ाए थे, फिर तीन का एक करते हुए ऐसे फंदे घटाए। यहाँ पे हमारे पास सेवन फंदे हैं। अब क्या करेंगे, यहाँ से हमें फंदे बढ़ाने हैं। कैसे, ये डिज़ाइन डालने के लिए ये देखिए हम यहाँ से ये वाला डिज़ाइन डालेंगे तो हमें फंदे बढ़ाने हैं। यहाँ पे हम साइड वाले, साइड वाला फंदा ऐसे ही उठाएंगे, इन बीच वाले पांच फंदों पे डबल डबल करने हैं, एक फंदे से दो दो बनाने हैं। तो पहले दो दो बना लेते हैं। ये देखिए हमने ट्वेल्व फंदे कर लिए। उल्टी रो हमें उल्टी ही बनानी है। एक सीधी, एक सीधी और एक उल्टी रो और बना लेते हैं। अब क्या करेंगे, ये देखिए अब हमें ये वाला डिज़ाइन डालना है, ये वाला डिज़ाइन। यहाँ से हम ये तीसरी सिलाई ऐड करेंगे बीच में। पहले तीन फंदे इस सिलाई पे लेंगे, तीन फंदे इस सिलाई पे लेंगे, इन फंदों को आगे लाएंगे, इन फंदों को इस साइड पे लाएंगे। ये देखिए, पहले इन्हें बना लेते हैं छः फंदों को। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब क्या करेंगे, इन फंदों को पीछे करेंगे, इन फंदों को आगे लाएंगे। अब क्या करेंगे, इन फंदों को ऐसे, अब इन फंदों को पहले इस सिलाई पे लाएंगे। ये देखिए ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ये देखिए, अब हमें इन्हें छः फंदों को, अब इन्हें एक सिलाई सीधी, एक उल्टी, एक सीधी, ऐसे करते हुए बारह सिलाई कंप्लीट करेंगे। पहले बारह सिलाई कंप्लीट करने के बाद फिर से यही डिज़ाइन डालेंगे। तो पहले हम बारह सिलाई कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद डिज़ाइन। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने बारह सिलाई बना के कंप्लीट कर लिया। यहाँ से जब हम फंदे बढ़ाएंगे, थर्टीन फंदे चाहिए यहाँ से, यहाँ से थर्टीन फंदे चाहिए यहाँ से, तो आप उस हिसाब से बनाना। अब क्या करेंगे, तीन फंदे इस सिलाई में उठाए, तीन इसमें। अब क्या करेंगे, इन फंदों को आगे लाएंगे। यहाँ पे गले वाली सिलाई लेना आप दोनों साइड से, जो आप फंदे उठाने के लिए आसानी रहेगी। एक, दो, तीन। पहले इन फंदों को बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः फंदों को इधर से मोड़ा और छः फंदे इधर से मोड़ेंगे, सेंटर वाला फंदा सीधा बनाएंगे। थर्टीन फंदे, छः इधर आगे, छः इधर आगे, सेंटर वाला वैसे ही उठाएंगे। अब फिर से वैसे ही करेंगे। तीन फंदे उठाए, अब पहले ये वाले तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन, फिर ये वाले तीन फंदे बनाएंगे, एक, दो, तीन। ये देखिए ऐसे डिज़ाइन बनता जाएगा। ये देखिए आप फिर से ट्वेल्व, ये देखिए फिर से ट्वेल्व सिलाई बनाएंगे, फिर से ये डिज़ाइन डालेंगे, फिर से ट्वेल्व सिलाई बनाएंगे, फिर से ये डिज़ाइन डालेंगे। ऐसे ही करते हुए हमें ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः बार ये वाला डिज़ाइन बनाना है। तो पहले ये वाला डिज़ाइन बना के कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आगे बनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन मैंने बना लिया है। ये देखिए ये ऐसे आएगा। अब क्या करेंगे, अब इन फंदों को क्लोज नहीं करेंगे, पहले हम दूसरा पार्ट बनाएंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए ये वाला पार्ट, ऊपर का पार्ट हमने बना लिया है, ये ऊपर का, ये पीछे वाला डिज़ाइन भी बना लिया है। अब क्या करेंगे, ये वाला, ये वाला पार्ट बनाएंगे। इसके लिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक फंदे डालेंगे। ये देखिए यहाँ तक मैंने सेवेंटी फंदे डाले हैं। अगर आपने छोटे साइज़ में बनानी है तो फंदे कम, दस फंदे कम कर लें, अगर बड़ी बनानी है तो दस फंदे और बढ़ा लें। तो मैंने यहाँ पे सेवेंटी फंदे डाले हैं, उसी हिसाब से आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि आपने कितनी बड़ी बनानी है। तो पहले इन्हें हम कैसे बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे। पूरी रो हमें ऐसे ही कंप्लीट करनी है, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, ऐसे ही बना के।
दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अपनी फ्रेंड्स के बीच में भी मुझे शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए, ऐसे ही दो फंदे सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे। ये देखिए, दो सीधे दो उल्टे, ऐसे ही स्ट्रेचेबल जैसे बना के हमें यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ तक पूरा कंप्लीट करना है। तो पहले हम दो सीधे दो उल्टे करते हुए पहले पूरे सर के, पूरे सर का ये देखिए सर का नाप कर लेंगे घुमा के, उस हिसाब से आपको बना लेना है। पहले बना लेते हैं, फिर आगे बताती हूँ आगे क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने पूरा बना के कंप्लीट कर लिया। ये देखिए, यहाँ से अपने सर का नाप करके ऐसे दोनों साइड से ऐसे पूरे सर को घुमा के देख लें कि आपके सर का नाप पूरा है, जिस बच्चे का भी साइज़ आप बना रहे हैं। अब इसे सिलेंगे कैसे, यहाँ से सिलना शुरू करेंगे, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक सिलना शुरू करेंगे पहले यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, ये देखिए, फिर इस साइड से ऐसे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से सिल-, सिलना शुरू करेंगे। एक चेन हम इधर से लेंगे, एक चेन हम इधर से लेंगे, ये देखिए एक चेन यहाँ से लेंगे, एक चेन इस साइड से लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से एक एक चेन लेते हुए हमें ऐसे ही सिलते जाना है। एक चेन इस साइड से ली, अब एक चेन इस साइड से लेंगे, एक चेन इस साइड से लेंगे, एक चेन इस साइड से लेंगे। ऐसे ही हमें सिलते जाना है। ये देखिए यहाँ से लेके पहले यहाँ तक सिल लेते हैं, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक सिल लेते हैं पहले, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलेंगे, फिर आगे देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक सेंटर तक सिल लिया, यहाँ तक। अब क्या करेंगे, इस साइड से यहाँ तक सिलेंगे, यहाँ से यहाँ तक सिलेंगे। ये देखिए एक चेन इधर से ली, एक चेन इधर से ली, ऐसे ही सिलते जाना है। दोनों साइड से एक एक चेन पकड़नी है और सिलते जाना है। चेन के साथ चेन को मिलाते हुए ये देखिए एक चेन इधर से लेनी है, एक चेन इधर से लेनी है।
ये देखिए लास्ट तक आ गए। इस धागे को ऐसे कट कर देंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ से तीन फंदे जो बनाने स्टार्ट किए थे वहाँ से लेंगे, एक इधर से, यहाँ से चेन ली। अब इस साइड को टर्न करेंगे, हम इस साइड को ऐसे टर्न करेंगे। ये देखिए इधर से इस धागे को भी साथ ही सिल लेंगे। एक चेन इधर से लेंगे, अब एक चेन इधर से लेंगे, एक चेन इधर से लेंगे। ये देखिए दोनों साइड से एक एक चेन पकड़ते हुए आराम से सिलते जाना है। ये देखिए अब क्या करते हैं, यहाँ तक पहले सिल लेते हैं, यहाँ तक। ये देखिए ये साइड यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक। इसलिए मैंने यहाँ से फंदे अभी तक क्लोज नहीं किए, अगर कम पड़ जाए यहाँ पे तो फिर और बना सकते हैं। तो पहले यहाँ तक सिल लेते हैं, फिर आगे बताती हूँ आगे क्या करना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ तक यहाँ तक सिल के कंप्लीट कर लिया है। अब क्या करेंगे, ये देखिए अब इन फंदों को क्लोज कर देंगे। इन फंदों को, यहाँ वाले फंदों को क्लोज करेंगे।
ये देखिए, ऐसे ऐसे ही इन सारे फंदों को पहले क्लोज कर लेते हैं। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फंदे क्लोज कर लिए। अब क्या करेंगे, इस साइड से इस साइड को सिलेंगे। ये देखिए, पहले यहाँ से यहाँ तक सिला, ये देखिए यहाँ से यहाँ तक सिला, फिर इधर से सिला। अब इन दोनों को, इन दोनों पार्ट्स को ऐसे जोड़ते हुए यहाँ से यहाँ तक सिलेंगे। दोनों साइड से एक एक, ऐसे ही दोनों साइड से एक एक लेते हुए, एक एक चेन को लेते हुए ऐसे दोनों को ये धागा भी साथ लेके चलेंगे। ये देखिए, यहाँ से एक यहाँ से ऐसे ही लेते हुए सिलेंगे। यहाँ से लिया, यहाँ से लिया, दोनों साइड से ऐसे ही लेते हुए ऐसे ही सिलते जाना। यहाँ से लेके यहाँ तक, ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा सिल लेते हैं। पहले पूरा सिल के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से यहाँ तक सिल के कंप्लीट कर लिया। ये देखिए, इन धागों को पीछे अटैच कर देंगे। अब क्या करेंगे, ये वाला डिज़ाइन बनाया था जो पट्टी, यहाँ पे यहाँ पे फिट करेंगे, इस सीन के ऊपर, इस सिलाई के ऊपर ऐसे। इसीलिए हमने ये फंदे नहीं घटाए थे कि पहले देखना है कि यहाँ तक पूरा है, फिर ही फंदे घटाएंगे। ये देखिए हमारा पूरा हो रहा है, इसलिए हम इन्हें क्लोज़ कर देंगे।
इस धागे को यहाँ पे कट कर देंगे। ये देखिए, अब क्या करेंगे, ऐसे ऐसे यहाँ पे फिट करेंगे इस पट्टी को दोनों के सेंटर में। ये देखिए, दोनों के सेंटर में ऐसे फोल्ड करते हुए पीछे इसको फिट कर देंगे, इसके साथ सिल देंगे ऐसे सेंटर में ऐसे सिलेंगे दोनों साइड से। ये देखिए, दोनों साइड से ऐसे सिलेंगे इसको। अब क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक दोनों साइड से इस सिलाई के ऊपर, ये सिलाई सेंटर में आएगी, इस सिलाई के ऊपर दोनों साइड से, इस तरफ से भी इसको सिलेंगे, इस तरफ से भी इसको सिलेंगे, दोनों तरफ से पहले सिल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे दोनों तरफ से मैंने सिलाई करके इसको लगा दिया है। आपको इस हिसाब से सिलना है इसको कि ये पीछे वाली सिलाई, इसके पीछे वाली सिलाई नज़र ना आए। आधा इस साइड से लेना, आधा इस साइड से लेना, दोनों सेंटर में इसे उस हिसाब से सिलना है। तो ये यहाँ पे मैंने सिल लिया है, यहाँ पे धागा कट कर लेते हैं। अब आगे क्या करेंगे, सीधी तरफ से, ये देखिए दोनों तरफ से सेंटर में यहाँ से, ये देखिए यहाँ से हमें क्या करना है, धागा डबल करना है। सीधे सीधे फंदे, सीधे सीधे फंदे, ये वाले सीधे, उल्टे नहीं, सीधे वाले, यहाँ से, यहाँ से सीधे सीधे फंदे लेते हुए, ये देखिए सीधे सीधे फंदे सेंटर तक।
ये देखिए सेंटर तक हमें ऐसे लेने हैं। ये देखिए यहाँ से हमने चेन बनाई थी, वहाँ तक इसे लेना है और इसे ऐसे खींचना है। पीछे करेंगे, उल्टी साइड से जोर से खींचना है। फिर से यहाँ से निकालेंगे, यहाँ से फिर से निकालेंगे नीचे वाली साइड सेंटर में खींच के इसको ऐसे खींच के पक्का करना है। ये देखिए ऐसे बनेगा ये सेंटर में, ऐसे पक्का करेंगे पीछे वाली साइड पे। ये देखिए यहाँ पे इस धागे के साथ गांठ लगा के पक्का करना है इसको, ताकि खुले ना। इस धागे को काट देंगे। अब क्या करेंगे, सेंटर में यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे हमें इसे अटैच करना है। देखिए फ्रेंड्स ये पूरी बनके कंप्लीट हो चुकी है। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। फ्रेंड्स मैंने एक और भी कैप बनाई थी, अगर उसका लिंक चाहिए तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको कैसा लगा। अगर आपकी कोई और रिक्वेस्ट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you for your time. आगे मिलेंगे नई वीडियो के साथ।